सो हेलो ट्रेडर, कैसे हैं आप सभी? सो, आज के वीडियो में हम फिर से लाइव ट्रेडिंग करने वाले हैं और मार्केट ओपन होने में अभी चार मिनट बाकी है, मतलब प्री मार्केट ओपन होने में। इस, इससे पहले मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट बातें बता देता हूं जो आपको ज़रूर सुननी चाहिए। देखो, मार्केट ओपन होने के बाद आप ट्रेड अगर करते हो, जैसे कि नौ पंद्रह पर मार्केट ओपन होती है, ये बातें आपको जानना बहुत ज़रूरी है। नौ पंद्रह पर मार्केट ओपन होने के बाद अगर आप फर्स्ट कैंडल में ही ट्रेड करते हो तो आप जो भी है लॉस कर बैठोगे। क्यों? क्योंकि मार्केट को सेटल होने में टाइम लगता है। जिस किसी ने बी टी एस टी ट्रेडिंग कर रखी होगी या फिर पिछले दिन किसी ने होल्ड कर रखे होंगे, तो मार्केट में काफ़ी सेल बाय ये सेटलमेंट होने का टाइम लेती है। तो देखो, अगर मैं आपको बताऊं तो नौ पैंतालीस तक मार्केट सेटलमेंट ही होता है, मतलब अपने आप को थोड़ा अच्छा अच्छे तरीके से आ, सही ढंग से करता है और फिर उसके बाद मार्केट थोड़ा सा अच्छे तरीके से चलता है। उस भाग दौड़ में अगर आप ट्रेडिंग करोगे, ट्रेड लोगे तो लॉस हो जाएगा टोटली, क्योंकि अच्छे तरीके से आपको समझ में नहीं आएगा कि मार्केट अभी करने क्या वाला है। अभी मार्केट उनचास हज़ार के लगभग आसपास है, मतलब मार्केट ने उनचास हज़ार के लेवल को उनचास हज़ार तीन सौ तक, लगभग साढ़े तीन सौ तक मार्केट गई थी। अभी मार्केट अड़तालीस हज़ार आठ सौ सैंतालीस पर जो भी है ट्रेड कर रही है। अब देखो, मार्केट का ये स्विंग भी हो सकता है। अभी देखो मार्केट जिस तरीके से आपको दिख रही है ना, अगर मार्केट ऊपर जाना चाहेगी, मार्केट में अगर हम बुलिश होना चाहेंगे तो सबसे पहले कहाँ पर होंगे? हम होंगे इस स्विंग के ऊपर, जो कि है उनचास हज़ार तीन सौ के ऊपर, समथिंग तीन सौ चार सौ के ऊपर। इस स्विंग के ऊपर जाने के बाद ही हम मार्केट में बुलिश होंगे, उससे पहले नहीं हो सकते, है ना। अगर हमें बेरिश होना है तो हम पुट की कब सोच सकते हैं? जब इस लेवल को मार्केट नीचे की तरफ क्रॉस करेगा। वैसे हम छोटी मोटी ट्रेड ले सकते हैं, लेकिन मेरे हिसाब से मार्केट आज जो भी है फ्लैट रहेगा, मतलब फ्लैट ओपनिंग है, तो इसी कारण से मार्केट देखो थोड़ा थोड़ा बहुत बुलिश भी रह सकता है और थोड़ा बहुत बेरिश भी रह सकता है। इस कंडीशन में मैं आपको बिल्कुल अच्छे तरीके से समझाने वाला हूं कि किस तरीके से हमें ट्रेड करनी चाहिए और H D F C bank की हम हेल्प लेंगे, ठीक है ना। H D F C bank हमारी बहुत मदद करता है। अगर आप भी ट्रेड करते हो H D F C bank को देखकर, देखो प्रॉपर एकदम एग्जिट बिल्कुल नहीं होता है कुछ भी, लेकिन अभी मुझे दिख रहा है बिल्कुल एग्जिट वैसे ही है जैसे Bank Nifty परफॉर्मेंस करती है ना, H D F C bank भी वैसे ही करता है। सो इस कंडीशन में हमें H D F C bank को देखकर ट्रेडिंग करते हैं। और इक्कीसवां पार्ट है हमारी ये दस के की Trading Challenge का इक्कीसवां पार्ट है, मतलब हम बीस पार्ट अभी तक अपलोड कर चुके हैं। उनमें मैंने काफ़ी कुछ आपको बताया है, काफ़ी कुछ आपको चीज़ें सीखने को मिली होगी, क्या देखकर ट्रेडिंग करनी चाहिए, कैसे रिस्क मैनेजमेंट, सारी चीज़ें आप सीख रहे होंगे। तो ओनली दस पार्ट और रह चुके हैं, उसके बाद हम कुछ नया स्टार्ट करने वाले हैं। इससे पहले अभी मार्केट नौ बज चुके हैं और मार्केट देखो फिर से आज गैप अप ओपन हुई है। निफ्टी लगभग एक परसेंट, दो परसेंट, डेढ़ परसेंट, चार सौ पॉइंट के लगभग ऊपर गैप अप मार्केट ओपन हुई है। मतलब टोटली मार्केट अपने आप को रिकवर कर रही है।
सो देखते हैं क्या होता है और कैसा सेटअप बनता है और कैसे हम ट्रेड करते हैं, आपको ज़रूर दिखाने वाला है। और मैं आपको प्रीमियम प्राइस भी दिखा देता हूँ। प्रीमियम प्राइस मेरे हिसाब से ठीक ठाक है अभी, आ, मेरे हिसाब से ठीक ठाक है, चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। एक दो लोट हमारे आ जाएंगे, लेकिन थोड़ा सा दूर का हमें लेना पड़ेगा, कोई दिक्कत नहीं है। आज स्टार्ट ही हुआ है, न्यू मार्केट का जो भी है कॉन्ट्रैक्ट स्टार्ट स्टार्ट हुआ है, जिसकी एक्सपायरी 12 जून को है। सो कोई दिक्कत नहीं है, ज़्यादा दूर तो नहीं, ठीक ठाक हो जाएगा काम। 10% का प्रॉफिट होता है, उतने का ही हमारा टारगेट रहेगा। अगर मार्केट ज़्यादा देती है तो उसमें कोई गलत बात नहीं है, वो हम ले लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। तो अभी मार्केट प्री ओपनिंग ओपनिंग हो चुकी है, 15 मिनट अभी बाकी है, तो फिर मैं आपको मिलता हूं और अच्छी तरीके से आपको समझाने की कोशिश करता हूं। अब देखो जैसे ये अभी candle बन रही है, आप यहाँ पर चार्ट पर देख सकते हो मार्केट अभी ओपन हो चुकी है और ये candle आप बन रही है ना, ये Shooting star candle है। और जब भी ये candle बनती है ना तो चांसेस रहते हैं कि मार्केट नीचे ज़रूर आएगा, है ना। सो देखते हैं क्या होता है। ये candle अगर इसी तरीके की बनती है तो मार्केट नीचे आएगा और हो सकता है तो उनचास हज़ार तक भी आ जाए, है ना। तो देखते हैं क्या होता है और मैं आपको आगे अपडेट करता हूँ। नीचे आने के चांसेस इसके सत्तर परसेंट चांसेस है कि ये नीचे आएगा ही, क्योंकि ये Shooting star candle है और ये हमें यही बताती है, वो अभी पता चल जाएगा, अभी देखते हैं। अब देखो ट्रेडर, जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि जब भी ये candle बनती है तो मार्केट के नीचे आने के चांसेस रहते हैं। अभी मार्केट 200 पॉइंट गिर चुकी है लगभग। और मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, आज मेरे हिसाब से स्टॉप लॉस काम नहीं करेगा, क्योंकि मैं ये उनचास हज़ार दो सौ का प्रीमियम प्राइस देख रहा हूँ 580 से। आप देख सकते हो लगभग कितना हो चुका है, 670 के लगभग, पिचहत्तर अस्सी तक होया है। मतलब 100 पॉइंट यहाँ पर हमें मिल चुके हैं। अगर हम यहाँ पर इस प्रीमियम प्राइस को बाय कर लेते तो इस candle के बनने के बाद मैंने कहा था आपसे कि हाँ भाई उनचास हज़ार तक आने के चांसेस हैं। हाँ अभी दो सौ ढाई सौ पॉइंट बाकी है, यहाँ तक अगर आ जाती है तो यहाँ से मार्केट में एक बाइंग हमें देखने को मिल सकती है। लेकिन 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 अगर मार्केट इस लो के नीचे निकल जाती है अड़तालीस हज़ार आठ सौ के नीचे, तो मार्केट का जो भी है थोड़ा सा डाउनफॉल हमें देखने को मिल सकता है नीचे की तरफ, ठीक है ना, याद रखना। अभी देख सकती हो 200 का प्रीमियम प्राइस है ना ये ये भाई साहब इतनी वॉलेटिलिटी में है, मतलब बहुत ज़्यादा। पचास साठ पॉइंट कुछ नहीं है इसमें, पचास साठ पॉइंट कुछ नहीं है, पचास पॉइंट का स्टॉप लॉस होना चाहिए आज के दिन तो मेरे हिसाब से। अगर गलत एंट्री हुई ना तो भाई साहब लॉस पक्का, कत्ती एकदम सफाई है, है ना। तो ये सारी चीज़ें भाई साहब आज के दिन, मतलब आजकल वॉलेटिलिटी कुछ ज़्यादा ही है। सो थोड़ा देखकर अगर हम यहाँ पर ट्रेड लेते तो प्रॉफिट हो जाता, लेकिन ये सोचना गलत है, क्योंकि मैंने यहाँ पर सिर्फ एक पेपर ट्रेड लेके देखा था इस प्रीमियम प्राइस को, ये छः उनचास हज़ार दो सौ वाले को, तो अच्छा खासा हमें अस्सी के लगभग पॉइंट यहाँ पर मिल चुके हैं, है ना, अस्सी पॉइंट हमें इस ट्रेड में मिल चुके हैं। तो अभी विक भी देख सकते हो आप, विक मतलब कि पूरी कोशिश कर रहे हैं मार्केट को ऊपर उठाने की, बायर पूरी कोशिश कर रहे हैं। तो इस एरिया में थोड़ा सा ट्रैपिंग है, ट्रैप हो सकते हैं, या तो मार्केट इस अपने डे के हाई के ऊपर जाए उसके बाद हम एंट्री लेंगे, या फिर नीचे आए यहाँ पर उनचास हज़ार पर, यहाँ पर कोई बुलिश कैंडल दिखे तब हम यहाँ पर एंट्री लेंगे। उससे पहले थोड़ा सा रिस्की है क्योंकि मार्केट नीचे की तरफ आ रहा है। यहाँ पर आए उनचास हज़ार पर, यहाँ पर कोई बुलिश कैंडल बने ना तब हो सकता है काम, या फिर मार्केट ऊपर जाए इस स्विंग को ऊपर की तरफ क्रॉस करे तब हमारा बाय हो सकता है कॉल के लिए। उससे पहले थोड़ा सा मैं यहाँ पर डरूंगा <laughs> क्योंकि डरना ज़रूरी है। और देखते हैं होता क्या है। सो, चलो मैं आपके सामने यहाँ पर एक बाइंग करके दिखाता हूँ एक प्रीमियम प्राइस। यहाँ पर सिर्फ एक लोट से ट्रेडिंग करेंगे। यहाँ पर अभी देख सकते हो पंद्रह क्वांटिटी ओनली छः सौ अट्ठाईस पर चल रहा है, नौ हज़ार के समथिंग यहाँ पर इन्वेस्टमेंट है। यहाँ पर मैं बाय कर देता हूँ और बाय करने का आपको लॉजिक भी बताऊंगा और सब कुछ बताऊंगा। अभी मैं इसको पॉज करता हूँ और आपको लास्ट में बताता हूँ। सो ट्रेडर अभी आप देख सकते हो कितनी मस्त यहाँ पर एंट्री हुई है और अभी जो प्रॉफिट चल रहा है आपके सामने है। एंड यहाँ पर आप देख सकते हो सात सौ के समथिंग यहाँ पर प्रॉफिट चल रहा है। ओनली मैंने वन लोट लिया है। सबसे बड़ी बात यहाँ पर मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मैंने यहाँ पर पोजीशन में आपको दिखाना चाहता हूँ, मैंने सिर्फ वन लोट लिया है छः सौ उनतीस में, चौरानवे सौ चवालीस रुपये मैंने इसमें इन्वेस्ट किए हैं। अभी इसमें जो भी है आप देख सकते हैं क्या चल रहा है आपके सामने है, ठीक है ना। अभी मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं जो भी है चलने देते हैं क्योंकि चांसेस हैं मार्केट के ऊपर जाने के। और मैं आपको लास्ट में अपडेट करता हूँ। सो ट्रेडर मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, यहाँ पर जो ये कैंडल बनी है ना अभी, ये वाली कैंडल, ये थोड़ी सी मतलब गलत कैंडल बनी है। मतलब कि अब क्या बताऊँ, क्योंकि जो प्रॉफिट चल रहा था ना वो इसने बहुत ज़्यादा कम कर दिया है। वैसे अभी कुछ ज़्यादा तो नहीं हुआ है, ठीक ठाक चल रहा है, लेकिन ये कैंडल मैं बोलता हूँ काफ़ी ज़्यादा ट्रेडर है उनको भगाने के लिए भी हो सकती है एंड स्टॉप लॉस हिट कराने के लिए भी ये कैंडल हो सकती है, क्योंकि यहाँ पर एक साइकोलॉजी नंबर है उनचास हज़ार पाँच सौ का, तो ये कैंडल हमें दिक्कत दे सकती है मार्केट, है ना। सो जब भी ये कैंडल बनती है तो चांसेस मार्केट के नीचे आने के रहते हैं। अभी बहुत यहाँ पर रिस्की है, देख सकते हो आप बहुत। सो ट्रेडर अभी आप देख सकते हो जैसा कि मैं आपको कह रहा था कि ये कैंडल दिक्कत दे सकती है और दिक्कत इसने दी भी है। और इससे पहले हमने अपने जो भी है पोजीशन को मतलब भाई साहब एग्जिट कर दिया है। बिल्कुल देखो ट्रेडर, ये कैंडल भाई साहब नीचे की बनी थी और मार्केट अभी नीचे ही आ रहा है। सीधा मार्केट साढ़े चार सौ से आप देख सकते हो तीन सौ के लगभग आ चुका है और बड़ी मुश्किल से हमें बचा। इसीलिए बोलता हूँ कि सही तरीके से देखो एंट्री और एग्जिट करना आपको पता होना चाहिए, है ना, ये सारी चीज़ें आपको पता होना चाहिए। अब हमारी कॉल में एंट्री या तो इस स्विंग के ऊपर बन सकती है या मार्केट नीचे आए उनचास हज़ार पर कोई बुलिश कैंडल बनाए तब हमारी कॉल के लिए एंट्री बन सकती है। मैंने इसलिए कॉल में बाय किया था क्योंकि ये कैंडल ना एक पिन बार कैंडल बनी थी और ये कैंडल यही दर्शाती है कि मार्केट को बायर नीचे नहीं आने दे रहे हैं, वो पूरी कोशिश कर रहे हैं, लेकिन मार्केट ने अपने डे के हाई को ही ऊपर की तरफ क्रॉस नहीं किया है, तो इसी कारण से मार्केट फिर नीचे आ गई। ये कैंडल देखो कितना बढ़िया, यहाँ पर मार्केट ने पहले ही बता दिया कि भाई साहब मैं नीचे आने वाले हूँ, आप सेल कर सकते हैं। और मार्केट देख सकते हो भाई साहब अभी नीचे ही आ रही है, साढ़े चार सौ से अभी देख सकते हो दो सौ पॉइंट की मूवमेंट मिल चुकी है। हमारा प्रीमियम प्राइस भाई साहब देख सकते हो पाँच सौ नब्बे का, एक मिनट मैं आपको दिखा देता हूँ क्या होगा। छः सौ उनतीस पे बाई किया था इसको मैंने, एंड यहाँ पर छः सौ सड़सठ पे मैंने इसको सेल कर दिया। आप देख सकते हैं भाई साहब आप खुद ही, है ना। और अभी इसका प्रीमियम प्राइस 500 कितने पॉइंट का लॉस हो जाता, 30-40 पॉइंट का लॉस अभी आपके सामने यहाँ पर चल रहा होता। लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, इसलिए बोलता हूँ सही जगह एंट्री लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब हमारी एंट्री तभी बन सकती है या तो उनचास हज़ार पर कोई बुलिश कैंडल बनाए। ये स्विंग तो बिल्कुल अच्छा बन रहा था ऊपर की तरफ जाने के लिए, लेकिन लेकिन नीचे की तरफ आ गया। बिल्कुल सेम कल भी मार्केट ने इसी तरह तरीके से जो भी है ट्रैप किया था। कैसे, ये वाला सिस्टम देख सकते हो, मार्केट ने स्विंग बनाया था ऊपर की तरफ, लेकिन मार्केट आ गई नीचे की तरफ। यही सिस्टम, यही स्विंग मार्केट ने आज फिर से बनाया है। आप देख सकते हैं यहाँ पर, आप देख सकते हैं अच्छा खासा स्विंग बना था, लेकिन मार्केट नीचे आ गई घूम फिर कर। तो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए पहले ही। हाँ, अगर हम तब मानते ये स्विंग या तो इसके ऊपर जाए, ऊपर जाने के बाद सपोर्ट को जो रेसिस्टेंस है वो सपोर्ट बन जाएगा, उसको रिटेस्ट करके फिर ऊपर जाए, तो वो प्रॉपर एक स्विंग होता। यहाँ पर भी देख सकते हो कितने अच्छे तरीके से ट्रैप किया था, है ना, ट्रैप किया था ना। तो इसलिए वही बोलता हूँ, देखो मार्केट कब मना कर देती है कि मैं अब ऊपर नहीं जाऊंगी। देखो इस कैंडल में मार्केट ने कहा कि मैं ऊपर जाऊंगी, उसके बाद ये सेकंड कैंडल मार्केट ने बना दी कि मैं ऊपर नहीं जाऊंगी, तो यहाँ पर हमारी एग्जिट हो जाती है पोजीशन जो भी हमने ले रखी है। अगर आप ये सोचते हो कि ये कैंडल वैसे ही बनी है, थोड़ा होल्ड करके रख लेता हूँ, तो फिर तो खत्म हो जाएगी कहानी। इस तरीके से नहीं सोचना है। अब हमने भी बिल्कुल सेम वैसे ही किया है। इस कैंडल में मैंने बाय किया था, कैंडल की क्लोजिंग पर मार्केट ऊपर गई, यहाँ तक गई, अच्छा खासा 800-900 तक प्रॉफिट हो रहा था, है ना, क्योंकि स्विंग प्रॉपर था यार, ऊपर जानी चाहिए थी मार्केट। लेकिन भाई साहब मैं क्या बड़ा वो थोड़ी ना हूँ, मार्केट कुछ भी कर सकती है। तो मार्केट ने ये कैंडल बनाई और पहले से ही हमें आगाह कर दिया कि मैं अभी नीचे जाने वाला हूँ वाली हूँ, आप सेल कर दीजिएगा। सो मैंने सेल कर दिया। अब मार्केट उनचास हज़ार पर आए या फिर यहाँ पर कोई बुलिश कैंडल बनाए, तब हमारी एक कॉल में एंट्री बन सकती है, या फिर इसके ऊपर मार्केट जाए तब हमारी कॉल में एंट्री बन सकती है। सिंपल, बिल्कुल इसी तरीके से चार्ट को रीड करना पड़ता है, फील करना पड़ता है। अब देखो काफ़ी ज़्यादा बाय यहाँ पर हुआ था, काफ़ी ज़्यादा ट्रेडर यहाँ पर ट्रैप हो गए। अब जिसको पता होगा ये कैंडल नीचे की है सो उन्होंने सेल कर दिया होगा, जिसको नहीं पता होगा वो अपने लेकर बैठा होगा कि नहीं मार्केट ऊपर जाएगा ऊपर जाएगा, तो ऊपर तो जाएगा ही, लेकिन इतना लॉस हो जाएगा। इससे भले मार आप सेल कर दो, मार्केट नीचे आए, थोड़ा सस्ता मिलेगा प्रोडक्ट, बाय कर लो, फिर सेल कर दो। अब आप जो भी है उसको महंगे में खरीदोगे, यहाँ पर खरीद रखा है वो डाउन आ जाएगा, फिर वो वहां तक जाएगा, तो इतने में तो डबल प्रॉफिट हो जाएगा ना यार। ऐसे नहीं करना चाहिए, सारी चीज़ें देखकर हमें ट्रेड करनी चाहिए। सो, देखते हैं क्या होता है। और अभी मार्केट फिर से ऊपर की तरफ जा रही है, तो देखो ये स्विंग अगर मार्केट ने नीचे की तरफ क्रॉस किया तो चांसेस मार्केट के नीचे की तरफ बन जाएंगे, ज़्यादा नहीं, थोड़े 300-400 पॉइंट के मूवमेंट नीचे की तरफ मिल सकती है।
अभी एक बुलिश कैंडल बन रही है, बनने देते हैं। अगर यहाँ पर ये मारूबुजू कैंडल इसके आ, बिल्कुल सेम इसके जितने ही बन जाती है ग्रीन कैंडल, तो मार्केट के चांसेस फिर बन जाएंगे, हम यहाँ पर कॉल में एंट्री ले सकते हैं। लेकिन देखते हैं क्या सिचुएशन बनती है, उसके हिसाब से ही हम ट्रेडिंग करेंगे। अब ट्रेडर देखो यहाँ पर हमारी एक बाइंग होती है कॉल में, अभी प्रीमियम प्राइस चल रहा है तीन सौ इकतीस सैंतीस के लगभग। हम यहाँ पर एक कॉल में बाय कर सकते हैं। चांसेस हैं कि मार्केट यहाँ से ऊपर जाए, क्योंकि ये जो कैंडल बन रही है ना, ये हमें बेसिकली यही बताती है कि मैं अभी ऊपर जाना चाहती हूँ। वैसे बढ़िया कंफर्मेशन नहीं मिली है मुझे, क्योंकि मार्केट है ना यहीं से नीचे की तरफ आई है, तो चांसेस ज़्यादा नहीं है। या तो मार्केट उनचास हज़ार से उठे तब हमें थोड़ा सा यहाँ पर बढ़िया एक्यूरेसी वाले ट्रेड मिलेगी, लेकिन यहाँ पर मुझे थोड़ा सा रिस्क दिख रहा है। ये कैंडल बनी तो है एक, लेकिन अच्छे तरीके से प्रॉपर मार्केट ऊपर की तरफ नहीं जा पा रही है। हाँ, सो देख सकते हैं आप किस तरीके से बिल्कुल मार्केट यहीं से उठा था थोड़ा सा। यहाँ पर देखो सौ पॉइंट की मूवमेंट, दो सौ पॉइंट की मूवमेंट यहाँ पर हमें मिली थी, फिर भी कोशिश कर रहा है मार्केट फिर से यहाँ पर उठने की। लेकिन ये कैंडल जो बन रही है ना, ये बेसिकली हमें ये बताती है सेलर वगैरह की। लेकिन अगर ये कैंडल ग्रीन बनती है तो चांसेस बन जाते हैं मार्केट ऊपर जाने के, और हमें कोई ज़्यादा पॉइंट नहीं चाहिए होते हैं। सो मैं यहाँ पर आपको बाय करके दिखाता हूँ, क्योंकि हमारा टारगेट ओनली एक हज़ार रुपये यानी दस परसेंट का ही है। और अभी आप देख सकते हैं इस ट्रेड में हमारा जो भी प्रॉफिट चल रहा है आपके सामने उनचास हज़ार तीन सौ की कॉल है, एंड तीन सौ छः सौ सैंतीस पे मैंने इसको बाय किया है, छः सौ चालीस चवालीस बयालीस के लगभग ये चल रही है। सो जैसे ही यहाँ पर हज़ार रुपये का प्रॉफिट होता है, मैं ट्रेड के हिसाब से, मार्केट के हिसाब से मैं यहाँ से एग्जिट कर जाऊँगा और आपको फिर मैं लास्ट में अपडेट करता हूँ। सो ट्रेडर अभी आप देख सकते हो हमें अच्छी खासी यहाँ पर मूवमेंट मिली है। कैंडल ने, इस कैंडल ने डरा तो दिया था, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा हमारा आज का जो भी है प्रॉफिट हो चुका है, एक हज़ार का टारगेट रहता है दस परसेंट का। सो हमने इस ट्रेड में कौन सी ट्रेड थी, ये वाली थी उनचास हज़ार तीन सौ की। सो तीन सौ छः सौ सैंतीस पे बाय किया, छः सौ बहत्तर पर हमने इसको सेल कर दिया, पाँच सौ अट्ठाईस का प्रॉफिट हमने इसमें किया है। बस अब मार्केट चाहे कहीं पर भी जाए उससे हमें कुछ लेना देना नहीं है। हमारे आज के टारगेट हो चुका है। रिस्क मैनेजमेंट को फॉलो करोगे ना तो प्रॉफिटेबल ट्रेडर रहोगे, मेरी बात मानो मानो मानो, ठीक है ना। अब रिस्क मैनेजमेंट के अनुसार भाई अपना काम हो चुका है, अब चाहे मार्केट कहीं पर भी जाए उससे हमें कोई लेना देना नहीं है, ठीक है ना। लॉजिक यही है, बाइंग यहाँ से इसलिए आ रही है क्योंकि ये एक साइकोलॉजी नंबर है। वैसे भी मार्केट का जो ट्रेंड है वो फिलहाल अप ट्रेंड है, डाउन ट्रेंड नहीं है, इसी कारण से यहाँ से बाइंग हमें देखने को मिल रही है। और जो ये कैंडल बनी थी ना, ये बेसिकली यही बताती है कि यहाँ से मार्केट के ऊपर जाने के चांसेस है। वैसे H D F C bank में भी ये कैंडल बनी थी, देखो एक दो कैंडल बनी थी H D F C bank में, है ना। उसके बाद ये रेड कैंडल बनी थी, ये रेड कैंडल मुझे थोड़ा सा डरा रही थी, लेकिन मैं थोड़ा सा यहाँ पर मैंने पेशेंस किया और उसके बाद ये कैंडल धीरे धीरे ऊपर चली गई, क्योंकि अगर इसके नीचे आ जाती ना मार्केट कैंडल तो मैं यहाँ पर सेल कर देता, मैं यहाँ पर बिल्कुल नहीं रुकता। अभी मार्केट सिर्फ इसी रेंज में चल रही है, क्यों? क्योंकि जो उनचास हजार पाँच सौ का लेवल है ना, वो भी एक साइकोलॉजी नंबर है और वहां पर open interest OI call OI बहुत ज्यादा है, और जो उनचास हजार का लेवल है ये भी एक अच्छा खासा सपोर्ट है। तो इसी कारण से मार्केट इस लेवल में ही चल रही है। तो इस लेवल के ऊपर रेसिस्टेंस है, यहाँ पर सपोर्ट है, तो ऊपर से सेलिंग नीचे से बाइंग, तो इस तरीके से छोटी मोटी ट्रेड बन सकती है, लेकिन छोटी मोटी नहीं है, ये 400 पॉइंट की मूवमेंट है। ऊपर देख सकते हो साढ़े चार सौ, पाँच सौ से लेकर मतलब तीन सौ, साढ़े तीन सौ, चार सौ पॉइंट की मूवमेंट है यहाँ पर इन कैंडल के अंदर। इसे इन इनको आप छोटा मत समझिए, बहुत मूवमेंट है इन, इनमें बहुत ज़्यादा मूवमेंट। मैंने देखा है प्रीमियम प्राइस को किस तरीके से पचास पचास साठ साठ पॉइंट ऊपर की तरफ निकल जाते हैं। सो इस तरीके से कैंडल देखकर, सही कैंडल देखकर आप ट्रेडिंग करोगे ना तो आपकी एक्यूरेसी रहेगी। अगर गलत होती भी है तो एग्जिट कर दीजिएगा तुरंत, क्योंकि मार्केट हमें पहले संकेत देती ही है। पहले संकेत मार्केट ने दिया, हमने एग्जिट किया। सेकंड मार्केट ने ये थोड़ा सा दिक्कत दी थी, लेकिन मैं इसलिए यहाँ पर रुका, कैंडल तो यहाँ पर ये ठीक ठाक नहीं बनी थी, बिल्कुल नहीं बनी ठीक ठाक। और वैसे एक तरीके से देखें तो कैंडल हरी कैंडल के ऊपर है, मतलब कि बायर फुल जान लगा रहे हैं, मार्केट नीचे नहीं आनी चाहिए, लेकिन सेलर भी पूरी जान लगा रहे हैं। उसके बाद सेकंड बुलिश कैंडल एक खड़ी कर देते हैं, बस इतने में ही हमारा काम। स्कैल्पिंग सिर्फ इतने ही देर की होती है, बड़े टारगेट इस ऐसी मोमेंट में बड़े टारगेट नहीं मिलेंगे। बड़े टारगेट तो या तो इसके ऊपर निकले या इस स्विंग के उनचास हजार के उनचास हजार, अड़तालीस हजार आठ सौ के नीचे जाए, तभी कोई बड़ा टारगेट मिल सकता है, इससे पहले कोई बड़ा टारगेट नहीं मिल सकता। थोड़ा बहुत H D F C bank भी देख सकते हो, हमारा साथ दे रहा है, है ना, क्योंकि H D F C bank का सपोर्ट यहाँ पर है। ये इस कैंडल में हमें बाइंग मिली थी, ठीक है ना, एंड उसके बाद इस कैंडल में हमें बाइंग मिली थी। यहाँ पर आप देख सकते हो इस कैंडल, एक ही कैंडल में हमने अपना प्रॉफिट कर लिया है वन थाउजेंड का। दस हज़ार की ट्रेडिंग से इक्कीसवां पार्ट कंप्लीट होता है। काफ़ी कुछ चीज़ें आपको सीखने को मिली होगी, उम्मीद करता हूँ। कैंडल को देखकर ट्रेडिंग मैंने आज की है आपके सामने, ओआई को भी देखकर मैंने ट्रेडिंग की है, क्योंकि ओआई भी तो काम देते हैं। वॉलेटिलिटी देखो, पीसीआर रेशो डाउन का है वो तो मैं मानता हूँ, लेकिन ओआई भी मुझे लगता है थोड़ा बहुत साथ देते हैं। उनचास हजार पर सपोर्ट है, तिहत्तर हजार है, एंड 500 पर यहाँ पर पिचहत्तर हजार है, सपोर्ट है। रेसिस्टेंस 500 के ऊपर निकलती है तो ये ट्रैप हो जाएंगे। ट्रैप होने के बाद सीधा मार्केट में एक फायर मूवमेंट देखने को मिलेगी, जो कि हमें ले जाएगा सीधा, अ, सीधा सीधा ले जाएगा, ये ले जाएगा उनचास हजार आठ सौ तक। उसके बाद नेक्स्ट टारगेट पचास हजार का होगा। नीचे की तरफ निकलती है तो उनचास हजार सौ को, सॉरी, उनचास हजार सौ को तोड़ना पड़ेगा और उनचा-, उनचास हजार को। उसके बाद एक फायर मूवमेंट मिलेगी, क्योंकि ये वाइट ट्रैप हो जाएंगे, सीधा मार्केट अड़तालीस हजार आठ सौ, अड़तालीस हजार पाँच सौ, छह सौ तक जाने की कोशिश करेगा। चांसेस थोड़े मार्केट के ऊपर के हैं, ना के नीचे के, ठीक है ना। इस सिचुएशन में ओआई को लात मत मारो। मैं क्या बोलता हूँ, ओआई को लात मत मारो। एक दिन आपको ट्रैप कर दिया, इसका मतलब ये नहीं कि बेचारे कुछ नहीं करेंगे वो। अरे भाई साहब उनकी भी तो कुछ है यार मार्केट में, उनकी भी तो कुछ रिस्पेक्ट है, हैं? वो अपने से ज़्यादा पावरफुल है, समझने की कोशिश करो। क्या बोलते हैं, आप अपने आप को ज़्यादा बड़ा ट्रेडर नहीं समझो। आपको एक दिन अगर ट्रैप कर दिया किसी ने तो इसका मतलब ये थोड़ी ना होता है कि वो चीज़ ख़राब हो गई। नहीं यार, ऐसा नहीं है, मैं तो नहीं करता ऐसा कभी भी। बिल्कुल मुझे ओआई ट्रैप कर देते हैं कभी कभी, मैं तो नहीं करता भाई, क्योंकि मुझे तो पता है ओआई की खासियत क्या है। अब कभी कभी हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं है, मार्केट है भाई, सब कुछ भी हो सकता है। इसलिए थोड़ा सोच समझ कर ट्रेडिंग करेगा, किसी ऊपर, किसी के ऊपर कुछ मत दबाव डालेगा कि वो ख़राब है वो गलत है। नहीं, आप गलत हो, आपने सही एंट्री नहीं ली, आपने सही एग्जिट नहीं किया, सही तरीके से आपने एनालिसिस नहीं किया। ये सोचो ना, इस माइंडसेट से चलो, कैसे नहीं बढ़ोगे आगे मुझे बताना। सो, आज की वीडियो में से इतना ही, उम्मीद करता हूँ काफ़ी कुछ चीज़ें सीखने को मिली होगी। आज तो 10 बजे ही अपना काम हो चुका है, करते हैं अपना काम जो भी है, और मिलते हैं कल के दिन। सो अच्छे तरीके से अपने कैपिटल को बचाकर ट्रेडिंग करिएगा, बिल्कुल लालच मत करिएगा अगर आगे बढ़ना है तो। जय श्री कृष्णा सभी को, bye bye, tata, see you.